सो हेलो गाइस, इस वीडियो में आप सभी को Toshiba की तरफ से लॉन्च हुए एकदम लेटेस्ट स्मार्ट टीवी के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि 43 इंच के स्क्रीन साइज में आता है। इसका जो रेजोल्यूशन है आप सभी को 4K HD picture quality के साथ देखने को मिलने वाला है, जिसमें काफ़ी बढ़िया इमेज क्वालिटी होगी और वहीं पे एआई अपस्केलिंग की टेक्नोलॉजी भी इसमें यूज़ की जाती है, ताकि जो आपका कंटेंट है अगर वो जो है 4K में नहीं है तो ये अपस्केल करके उसको जो है 4K में दिखाता है। वहीं पे आप सभी को इसमें काफ़ी अच्छा जो है इंजन भी मिलता है, जो कि Regza engine है। ये इंजन जो है इमेज क्वालिटी को बेस्ट यहाँ पे बनाता है 4K resolution में, ताकि आप सीन्स वगैरह जो है अच्छी तरीके से यहाँ पे एंजॉय कर पाओ इनक्रेडिबल वीविंग एक्सपीरियंस के साथ। ये टीवी आता है डी एल ई डी बैकलाइट के साथ में, ताकि आप सभी को यहाँ पे काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस देखने को मिल पाए टीवी के स्क्रीन पे। वहीं पे इसमें आप सभी को अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट मिलने वाला है, क्योंकि ये एक गूगल टीवी है और गूगल टीवी में आप सभी जो है N number of content browse कर सकते हो। वहीं पे आप सभी को जो है जो भी आपके फेवरेट शोज होते हैं, म्यूजिक होते हैं, वीडियोस होते हैं, गेम्स वगैरह होते हैं, आप यहाँ पे आराम से एंटायर डे देख सकते हो। इस टीवी में कस्टमाइज वॉच लिस्ट को भी क्रिएट कर पाओगे, तो यहाँ पे एंटरटेनमेंट एक्सपीरियंस आपका काफी बढ़िया हो जाता है गूगल की तरफ से। वहीं पे इसमें आप सभी को Dolby audio D T S H D का सपोर्ट मिलता है। पिक्चर क्वालिटी है वो तो अच्छी रहती है, वहीं पे आप सभी को काफी बढ़िया ऑडियो क्वालिटी भी मिलने वाली है। डुअल ट्वेल्व वाट के जो है क्लियर डायरेक्ट स्पीकर्स मिलने वाले हैं। टोटल आपका जो आउटपुट हो जाता है वो इसमें 24 वाट्स का देखने को मिल जाता है। एंड वहीं पे जो इसकी ब्राइटनेस है डिस्प्ले की वो आप सभी को 300 निट्स की देखने को मिल जाती है। डॉल्बी विजन और डॉल्बी एटमॉस दोनों का ही सपोर्ट मिलता है, एचडीआर का भी सपोर्ट मिल जाता है। आप सभी जो है इसमें काफ़ी बढ़िया नेचुरल कलर्स देख पाओगे, क्योंकि कलर रीमास्टर की टेक्नोलॉजी भी यूज़ की गई है। वहीं पे पिक्चर बूस्टर का भी इस्तेमाल इसमें किया जाता है। एआई इमेज ऑप्टिमाइजेशन की भी टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है, तो आप सभी को पिक्चर क्वालिटी में कोई भी यहाँ पे कमी देखने को नहीं मिलने वाली है। स्क्रीन शेयरिंग वगैरह आप आराम से कर सकते हो, क्योंकि इसमें जो है Miracast, Chromecast, AirPlay, DLNA and other multiple ports भी मिल जाते हैं, ताकि आप जो है मल्टीपल डिवाइसेस से भी, मतलब डिफरेंट डिवाइसेस से भी आप इसमें जो है स्क्रीन शेयरिंग कर पाओ। जैसे कि आप सभी के पास अगर एंड्रॉयड है, आई मैक है, आईपोड है, आईफोन है एटसेट्रा, आप सभी जो है इसके साथ पेयर कर पाओगे, कास्ट कर पाओगे अपनी मेमोरीज को बड़ी सी स्क्रीन पे। डुअल बैंड का वाईफाई मिलता है तो अनइंटरप्टेड कनेक्टिविटी यहाँ पे मिल जाती है, काफ़ी स्मूथ आप सभी जो है यहाँ पे एक्सपीरियंस कर पाओगे। स्ट्रीमिंग वगैरह को भी एंड वीडियोस वगैरह काफ़ी बढ़िया क्वालिटी में चलते हैं। इसमें ब्लूटूथ 5.0 मिलता है, जिसकी मदद से आप सभी जो है अपने हेडफोन्स को भी इसके साथ आराम से कनेक्ट कर पाओगे। इस टीवी में आप सभी को गूगल असिस्टेंट भी मिलता है, तो आप अपने रिमोट से ही जो है टीवी को कंट्रोल कर पाओगे, वॉइस सर्च कर पाओगे अपने रिमोट से ही, एंड वॉइस एनेबल रिमोट यहाँ पे आप सभी को देखने को मिलता है। वहीं पे मिनिमलिस्टिक डिजाइन मिलता है, काफी बढ़िया यहाँ पे जो है आपको स्लिम डिजाइन देखने को मिलेगी, बेजललेस की डिजाइन आपको इसमें देखने को मिल जाती है।
वहीं पे जो क्वालिटी है स्टैंड की आपको प्योर मेटल की देखने को मिलने वाली है। एंड इस टीवी में आपको आई केयर ब्लू मिलता है, जिसकी मदद से जो ब्लू लाइट्स होती हैं उसको जो है ये रिड्यूस करता है। इस टीवी में एप्पल एयरप्ले, एप्पल होम का भी सपोर्ट मिलता है, तो आप सभी जो अपने आईफोन को भी आराम से इसके साथ कास्ट कर पाओगे। ये टीवी आप सभी को टोटल जो है तीन एच डी एम आई के पोर्ट्स के साथ आता है, दो यू एस बी के पोर्ट्स मिल जाते हैं। 2023 ईयर इसका जो लॉन्च ईयर है, तो आप सभी को एक लेटेस्ट स्मार्ट टीवी मिल रहा है टोशिबा जैसे ब्रांड की तरफ से। अब देखो टोशिबा एक बहुत ही बढ़िया ब्रांड है, काफी ड्यूरेबल रहता है। इसमें आप सभी को ओ टी टी प्लेटफॉर्म सब देखने को मिल जाती है। फाइनली इसकी प्राइस की बात करते हैं तो twenty seven thousand nine hundred ninety nine rupees इस टीवी का प्राइस आप सभी को देखने को मिलता है। अब देखोगे फीचर्स वगैरह तो मेरे हिसाब से काफी बढ़िया प्राइस आप सभी को मिल रही है बड़ी सी स्क्रीन साइज के लिए, जिसमें आप सभी को काफी बढ़िया फीचर्स भी मिल जाते हैं। आ, तो आप सभी का क्या ओपिनियन है जरूर से बताइए इसी स्मार्ट टीवी के बारे में। मैं आप सभी से मिलता हूं अगले वीडियो में। कोई भी क्वेश्चन है तो क्वेश्चन का आंसर मैं जो है जरूर से करने की कोशिश करूंगा, आप सभी कमेंट कर दीजिएगा। मिलता हूं आप सभी से अगले वीडियो में। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।